जय श्री कृष्णा। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं तुला राशि के बारे में। सात नवंबर से आपके भाग्य के स्वामी बुध देव का राशि परिवर्तन होने जा रहा है। सात नवंबर दोपहर तीन बजकर तैंतीस मिनट पर बुध अपनी चाल बदलेंगे। बुध वृश्चिक राशि में वक्री हो जाएँगे और आपकी राशि में प्रवेश करेंगे। अपने शत्रु की राशि मंगल की राशि को छोड़कर अपने मित्र की राशि तुला राशि में आ जाएँगे। बुध की यह स्थिति सात नवंबर से आपको किस तरह के परिणाम देने वाली है, इस बारे में हम इस वीडियो में चर्चा कर रहे हैं। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि बुध देव आपके भाग्य भाव के स्वामी हैं, नवम भाव के स्वामी और द्वादश भाव के स्वामी हैं। आपके विदेश के स्वामी भी बुध देव हैं। बुध की यह मज़बूत स्थिति व्यापार कारोबार की स्थितियों को बहुत मज़बूत करने वाली है। मुनाफे के सौदे अब होंगे, विदेशी कामों में सफलता हाथ लगेगी, स्टूडेंट्स के ज्ञान में वृद्धि होगी, भाग्य का साथ मिलते हुए दिखाई देगा और की गई पुरानी मेहनत का फल अब आपको प्राप्त होगा। बड़ी मात्रा में फायदा, धन लाभ, घर परिवार में खुशियां, वैवाहिक जीवन का खुशहाल बनना, यह समय बहुत उचित होगा। इस समय में सही जगह आपका निवेश होगा, सही फैसले आप लेंगे और अपनी तेज बुद्धि से बड़े से बड़े मुश्किल कामों को आसान बनाएँगे। मित्रों का साथ भी इस समय में मिलेगा। दोस्तों, बुध का यह राशि परिवर्तन अब आपको फेमस बना सकता है। इस समय में आपके संबंध सभी लोगों से बहुत अच्छे होने वाले हैं और इस समय में आप देखेंगे कि पॉजिटिव रिजल्ट आपको सरकारी कामों में भी मिलने लगेंगे। डेली इनकम तो बढ़ेगी ही और इनकम बढ़ने के कई सोर्स भी तैयार होंगे। खुद ब खुद लोग आपके पास अब आने वाले हैं और लोग आपकी मदद करने को अब तैयार होंगे। दोस्तों, कुल मिलाकर यह राशि परिवर्तन बुध का वक्री होना ही आपके लिए भाग्यशाली है और नवंबर माह को शानदार और खूबसूरत बना रहा है। अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो लाइक जरूर करें और जय श्री कृष्णा जरूर लिखें।